जो फूल के आभूशन होते हैं ना फूल जो फूल के जो पात्र होते हैं फूल मतलब कांसा तामा पीतल इत्यादिक के आभूशन वहां पर बट रहे हैं दो नमबर पर जाओ वो लोहे के आभूशनों को वहीं पर फैंकता है और तुरंद भगा-भगा जाता है दो नमबर दर दूसरा सखा पोलता है वहीं, क्या लेकर के आ रहे ओं ? बूले ये पीतल और तामे के आप वोशन हम पायें, बूले कहां ? बूले दो नंबर, अरे वोले तो मूर खोगो, तीसरे नंबर दरवाजे पर जाओ, वहाँ चांदी के आभुशन बट रहें उन पीतल और तावे के आभुशनो को वहीं पर फैंकता है पुने दोड़ते दोड़ते वापस भगता है और तीन नमबर तर दरवाजे पर जाकर के चांदी के आभुशनो को एकठा करता है पुने आया पुने इससखा मिला आप वुशन बट रहे थे जाकर के लिया और बुले नंदवावा के महल में दूध तही इत्यादिक दूध तही घी मक्षन इत्यादिक की होली हो रही बंदारा तो चले ही रहा है लेकिन वहाँ पर ऐसा लग रहा है मानो आज नंदवावा का महल ही छीर सागर बन गया हो और बाल कृष्णलाल उसी छीर सागर में आनंद की अनवोती कर रहे है और स्वयं श्रीजी वहाँ पर पधार करके अपने ठाकुर जी को आनंदी तो देखते हुए स्वयं आनंदी तो रही है बाल बाल नंद बाबा को पकड़ करके ले जाते हैं बाबा असी बल्सकी आयू हो गई हमने आपको कभी नाजते हुए नहीं देखा बाबा ने कहा भीया हम तो कभी नाजते ही नहीं हम बताओ असी साज के हो गई कभी आज तक तुमने देखा अरे बोले बावा उसी वही तो संकलप आज तूटना है आज तो अबने हां आनंद दोत्सो मनाया जा रहा है इसलिए बावा अब बिल्कुल भी संकोष मत करो और बावा को लेकर के जाते हैं सभी वाल वाल अपने बीच में हैं दिन्द बावा को भी नचाते हैं कि लिलाओं को पूरी किया जाए घकिन उतने ही करने जितना उचित है आएए हम लोग इए बजन के माध्यम से कोकुल में आनंदोत्सब का आनंद प्राद करें तो प्रवेश करेंगे आनंद की घड़ियाई रे, कोई मानो न मानो कोई मानो न मानो आनंद की घड़ियाई रे, कोई मानो न मानो आनंद की घड़ियाई रे, कोई मानो न मानो आनंद की घड़ियाई रे, कोई मानो न मानो कोई मानो आनंद की घड़ियाई